Let's make super delicious red Thai curry at home. तो ये बहुत ही इजी है बनाना, स्टार्ट करते हैं। First of all put some red curry paste in a bowl. तो यहाँ पे मैं red Thai curry paste use कर रही हूँ जो इजीली मार्केट में मिल जाता है। अब हम ले लेंगे फोर टेबलस्पून Coconut milk. तो यस, ये जो थाई करी है ये Coconut milk में ही बनने वाली है। तो अभी हम marination बना रहे हैं। अब डालेंगे Salt, ब्लैक पेपर और दो टेबलस्पून डाल देंगे Corn starch और you can say cornflour. तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सो that इसमें कोई भी लम्प्स ना रहे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसे एक साइड पे रख लेंगे। अब ले लेंगे tofu और इसे हम कट कर लेंगे इन क्यूब्स। तो क्यूब्स में कट करने से पहले आपको tofu को टिश्यू पेपर में रैप करके रखना है ऑलमोस्ट वन आवर और you can say twenty minutes. और उसके बाद हम जो हमने marination बनाया था उसमें tofu को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए जैसे मैं मिक्स कर रही हूँ तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी क्यूब्स हैं tofu के वो अच्छे से मैरिनेट हो जाएं, अच्छे से कवर हो जाएं, तभी हमारा tofu अच्छा बनेगा। अब इसे मैरिनेट करने के बाद हम कवर करके रख लेंगे 15 मिनट्स के लिए। अब मैंने यहाँ पे ले लिए हैं कुछ वेजेस। आप अब वेजेस अपनी चॉइस की ले सकते हो। मैंने ली है गाजर, broccoli, Sem phali और यहाँ पे मैंने Jalapenos भी लिए हैं। तो आप कुछ भी यूज़ करते कर सकते हो, शिमला मिर्च यूज़ कर सकते हो, पोटैटो यूज़ कर सकते हो, एनीथिंग you wish. अब हम इसे कट कर लेंगे। कट भी आप अपनी चॉइस से कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे गाजर को कट कर रही हूँ। तो इसी तरह आपको सारी वेजेस को कट करना है। तो क्लीन करने के लिए भी मैं एक फार्मूला यूज़ करती हूँ। पानी में मैं 15 मिनट्स के लिए सारी वेजेस को रखती हूँ और इसमें मैं डालती हूँ विनेगर, वाइट विनेगर आप डाल सकते हो और सॉल्ट। तो 15 मिनट्स के लिए मैं इन सब वेजेस को उस सोल्यूशन के अंदर रखती हूँ। तो आप भी रख सकते हो ऐसे ही। और फिर उसके बाद आपको दो से तीन बारी साफ़ पानी से इसे दोबारा धोना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने broccoli की स्टेम को भी यूज़ किया है, वो भी बहुत अच्छी लगती है खाने में, बहुत अच्छा क्रंच देती है। तो I like this, तो मैंने इसे डाला है इसमें। Now I have cut all the veggies. अब हम कट करेंगे ginger और garlic को। तो इन इन्हें आपको रफली चॉप करना है।
अब मैं चॉप कर रही हूँ एक onion को। तो ये onion का साइज़ थोड़ा बड़ा है, अगर आपको लगता है कि onion आपका थोड़ा छोटा है तो आप वहाँ पर दो अनियंस को यूज़ कर सकते हो। अभी मैंने एक पतीले में ऑयल ले लिया है जिसे मैंने गरम कर लिया है और उसके बाद मैं मैरिनेटेड tofu को डालूँगी। तो आपको ये काम धीरे से करना है क्योंकि tofu जो बहुत सॉफ्ट होता है और ये टूट जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा tofu टूट भी रहा है, तो इट डजेंट मैटर क्योंकि ये करी में बहुत अच्छा लगेगा भले ही ये टूट भी जाए। तो आपको इसे अच्छे से फ्राई करना है। उसके बाद में हम डाल देंगे चॉप ginger, garlic और onion. अभी इसे आप दो मिनट के लिए कुक करोगे और दो मिनट कुक करने के बाद आप डाल दोगे वेजेस को। Now mix all together. और अब हम ले लेंगे सोया सॉस। तो सोया सॉस आपको डेढ़ चम्मच के आसपास डालनी है। अब डाल देंगे सॉल्ट। और यहाँ पे मैं नारियल का जो मिल्क था, coconut milk को डालते समय वीडियो लेना भूल गई हूँ। तो यहाँ पे आपको डेढ़ कप नारियल का मिल्क यूज़ करना है। तो उसके बाद हम डाल देंगे thai curry paste और इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब हम इसे कुक करेंगे हार्डली फिफ्टीन मिनट्स और ये आपको करना है सिम गैस पे, बिल्कुल ही लो हीट होनी चाहिए गैस की। और अब इसे हम कुक करेंगे फॉर फिफ्टीन मिनट्स और फिफ्टीन मिनट्स के बाद देखिए कितनी अच्छी करी बन गई है हमारी। और इसे हम सर्व करेंगे विद राइस और you can also serve it with white rice noodles, उसके साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से मैंने थाई करी बनाई है, आप भी घर पे बनाइए और सबको खिलाइए। Bye bye.